16.2 एलकेनोईक अमल, एलकेनोईक एसेड आपने अमल शारक एवं लवन अध्याय में अमलों के बारे में पढ़ा है प्रकृती में कई तरह के कार्बनीक अमल बिखरे पढ़े हैं जैसे एसिटिक अमल, सीट्रिक अमल और लेक्टिक अमल आदी इन सभी अमलों में COOH क्रियात्मक समूम होता है जिसे कार्बोकसिलिक समूम कहते हैं आईए COOH की इलेक्ट्रोन बिंदू सनरचना को देखें जब कार्बोकसिलिक समूम H मूलक से जुड़ता है तो HCOOH बनता है जिसे फार्मिक अमल के नाम से जाना जाता है यदि H के बदले R अलकिल मूलक जुड़ता है तो RCOOH बनता है तथा इसे IUPAC पद्धती में अलकेनोईक अमल कहते हैं अर्थात अलकेन के E को हटा कर OIC ACID या OIC अमल जोड़ा जाता है सार्णी चार में कुछ उदाहरन दिये गए हैं उनके आधार पर उन इस्थानों को पूरा कीजिए जहां प्रश्नवाचक चिन्ह लगा है आप अलकोहल में समाव्यवता के बारे में जानते हैं क्या अलकेनोईक अमल में भी कई सनरचनात्मक रूप हो सकते हैं? क्या इनके नाम भी अलग-अलग होते हैं? आईए कुछ उदाहरनों से इसे समझें क्या इसे समय तक इसे सिंगल वन एच्गेंग मनें जाने हों उद से इसे सिंगल वन एच्गेंग्ग जाने होते हों सेगनल आज सिंगल भी वनएच्गेंग तरतते हों गाट सेसस्गाचेंग डेल बालब ऑ तो फों सेखल बॉसम्ग 7BO tim G. QOOH, single bond C, single bond H, single bond CH 3, single bond C, double bond O, single bond OH силasüt, doble bond O, single bond OH एल्कोहल के नामकरण के समान एलके नौईक अमल में भी COOH क्रियात्मक समुह युक्त लंबी कारबन श्रिंखला का चयन किया जाता है श्रिंखला के अंकन में COOH समुह के कारबन को सदयाव एक अंक देते हैं इस तरह को सनरचना वाले एलकेनोईक अमल का नाम ब्यूतेनोईक अमल तथा खो का नाम टू मेथिल प्रोपेनोईक अमल है। समावयवी कहलाते हैं। कर एवं ख को ध्यान से देख कर बताईए कि दोनों एक दूसरे के स्थिती समावयवी हैं या शिंखला समावयवी। इसके लिए एक ऐसे बरतन का उप्योग किया जाता है जिसमें नीचे से वायू प्रवाह के लिए छिद्र बने रहते हैं। बरतन में लकडी की छीलन भरकर अमोनियम सलफेट मिलाया जाता है। अमोनियम सलफेट जीवाणों की वृद्धी में सहायक होता है। फिर इसमें दस प्रतिशत एथनॉल उपर से धीरे धीरे डाला जाता है। किंडवन प्रक्रिया के फलसरुप पात्र के सबसे निचले हिस्से में एथेनोईक अमल प्राप्त होता है। इस विधी द्वारा प्राप्त एथेनोईक अमल सिरका कहलाता है। इसमें एथेनोईक अमल की सांद्रता तीन से चार प्रतिशत होती है। शुद्ध एथेनोईक अमल जिसमें जल न हो ग्लैशियल एसिटिक अमल कहलाता है इसका क्वथनांग 118 डिगरी सेल्सियस होता है कार्बोक्सलीक अमल बना है या नहीं इसकी जाच प्राप्त उत्पाद में सोडियम कार्बोनेट मिला कर की जाती है कार्बोक्सलीक अमल बनने पर तीवर बुद्बुधाहट के साथ कार्बन डाई ऑक्साइड गैस निकलती है